अगर आप अपने पेट को साफ करना चाहते हो तो आज जो मैं आपको पांच बाते बताऊंगा इने में से कोई एक कर लो आपका पेट रुजाना अपने आप साफ होगा करना क्या है? दोफ्तों बहुत सारी लोग यही कमेंट करते हैं कि हमारा पेट साफ नहीं होता बाके ही अगर हमारा पेट साफ नहीं होता तो हमें बहुत नुकसान होते हैं सबसे पहले नमबर पर मैं आपको बताता हूँ पेट को साफ करने के जो तरीके में आता है सबसे पहले इसब गोल आपने नाम तो सुना होगा यह एक ग्राम बाद दवा है इसको लेना कैसे हैं दस ग्राम आप इसब गोल लो एक सो पच्ची ग्राम दही में मिलाकर सुबा और शाम खाना शुरू कर दो पेट साफ आपके हुने में बहुत आपको मदर मिलेगी कबज के इलाज के लिए अगर आपने कोई ग्रेलू पाए करना है तो क्या करना है कि रात को सुने से पहले बदाम का थोड़ा सा तेल गुनगने दूद में मिलाए और इसे पीए तकरीवन आपने दो हफ़ते इसका पर जो करना है और जो आपकी पुरानी से पुरानी कबज है वो ठीक हो जाएगी तीसरे नमबर पर मैं आपको बताता हूँ करने में बहुत help करता है लेकि लेने का तरीका अगर आपको लेने का तरीका नई पथा तो जो मर्जी कर लो नारील का पारी आपको बिल्कुल भी फाइदा नहीं परेगा अगर आपके नस्हों में बहूं नारियल लेकर आओ, सुबह खाली पेड जब भी आप उठोगे पहले वाश्रूम जाओ, सबसे पहले पेड को खाली कर लो और फिर नारियल का पानी पीना शुरू करो, दो हफ्ते तक लो आपकी जो पेड की समस्या है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगे, चौते नमबर पर मैं आपको बताता हूँ कि पेड को साफ रखने के लिए हमारे सरीर में अच्छे बैक्टीरिया होना बहुत ज़रा ज़रूरी है, और जो अच्छे बैक्टीरिया हमें कहां से मिलेंगे, दही से मिलेंगे, आप दही का सेवन जितना कर सकते हो, अपने डाइट में इसे जिरूर आपको बहुत सारा फाइदा हो, पांच में नंबर पर और लास्ट में आपको बताता हूँ कि अगर आप अपने पेड को साफ करना चाहते हो, आईरुवेदिक के उपचार से देसी नुस्व का कोई भी दुआ नहीं लेंगे, तो त्रिफला चून का इस्तमाल करना शूरू करें, आपको बजात से त्रिफला चून मिल जाएगा, पितंजली का आता है, ढावर का आता है, हमाल्य का आता है, बहुत रखे आते हैं, पांच से 6 ग्राम, पांच से 6 ग्राम आप त्रिफला चून लो, इसको थोड़े घुनगने दूद के साथ देना शूरू करना हो,